नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel reading lovers पर। दोस्तों, आज की जो वीडियो इसमें हम करने वाले हैं आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए hindi grammar में जो है हिंदी के उद्भव एवं विकास से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को। और ये जो क्वेश्चन आपके सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि एग्जाम में आपके hindi grammar से जो क्वेश्चन है वो जरूर पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर जो हमने आपके लिए महत्वपूर्ण जो है डेढ़ सौ प्लस जो क्वेश्चन है उनको आज की वीडियो में हमने लिया है और इनके अंदर से ही आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो जिसमें हमारा जो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है हिंदुस्तानी भाषा का रूप। तो ये दक्षिणी हिंदी है, संस्कृत निष्ठ है, ब्रज अवधी का मिश्रित रूप है या हिंदी उर्दू मिश्रित है। तो हिंदुस्तानी भाषा का रूप, और इसमें जो हमारा यहाँ पर आंसर है ऑप्शन रहेगा डी वाला, तो हिंदी उर्दू मिश्रित है। तो हिंदुस्तानी भाषा क्या है, ये हिंदू और उर्दू जो होती है इनका मिश्रण है, तो उसको कहा जाएगा। क्योंकि आपने देखा होगा हिंदी जो है इसमें कुछ जो हम शब्द जो बोलते हैं उसमें वे उर्दू के भी हैं। नेक्स्ट आ जाता है इनमें से कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी की बोली है, कोरबी, कन्नौजी, ब्रजभाषा या फिर ये सभी। तो पश्चिमी हिंदी की बोली है कौन सी है जो यहाँ पर ऑप्शन डी में दी गई है, मतलब ये सभी की सभी इसमें आ जाती है। पश्चिमी हिंदी की बोली की अगर हम बात करें तो पांच हैं, इसमें पांच बोलियां हैं, खड़ी बोली या फिर कोरबी, हरियाणवी या बांगरू, ब्रज, बुंदेली और कन्नौजी। तो इस प्रकार से जो है पांच जो यहाँ पर इसमें बोलियां हैं। इसके बाद है अपभ्रंश में कितने स्वर मौजूद थे, छः, सात, आठ या कोई से भी नहीं अपभ्रंश में, और कितने थे तो ऑप्शन रहेगा सी वाला, तो इसमें जो है आठ स्वर थे। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है मागधी अपभ्रंश से संबंधित भाषा इनमें से कौन सी है। तो मागधी अपभ्रंश से संबंधित ब्रज है, बंगला है, अवधी है या फिर बांगरू है। और यहाँ पर हमारा आंसर रहेगा ऑप्शन बी वाला, तो कौन सी है यहाँ पर, ये बांग्ला है। तो मागधी या फिर आ, मगही भी कह देते हैं। तो यह भारत की एक भाषा है और मगही शब्द का विकास मागधी से हुआ है। पहले मागधी थी, फिर मागही, फिर मगही। तो मगही का मैथिली और भोजपुरी भाषाओं से गहरा संबंध माना गया है। मगही बिहार, झारखंड के अधिकांश भाग और पश्चिम बंगाल के मालदा की भाषा है, इसलिए जो यहाँ पर बंगला जो है इसका यही सही आंसर माना गया है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, नेक्स्ट में आ जाता है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है। तो यहाँ पर नहीं जो है इसमें पूछा गया है, नहीं है इनमें से कौन सी जो ऑप्शन ए में दी गई है, अर्थात जो ये भोजपुरी है तो यही नहीं है, जबकि ये अवधी है, छत्तीसगढ़ी, बघेली, तो ये पूर्वी जो हिंदी है इसके अंतर्गत आती है। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा मुल्ला दाऊद कृत लोर कहा की भाषा इनमें से कौन सी है।
भाषा की अगर हम बात करें तो इसमें जो ऑप्शन रहेगा बी वाला, तो कौन सी भाषा है यहाँ पर अवधी जो इसको माना गया है। मुल्ला दाऊद जो इनको प्रथम जो सूफी संत है माना गया है। और रचनाओं की बात करें तो प्रमुख जो रचना इसमें चंदायन और लोरकहा ठेठ अवधी भाषा में ये रची गई है। इसके बाद है मीराबाई के पद राजस्थानी भाषा की किस बोली में लिखे गए हैं? मीराबाई के पद राजस्थानी भाषा की, और इसमें जो यहाँ पर सी आंसर है ऑप्शन रहेगा डी वाला, तो किसमें है ये? मारवाड़ी में है। नेक्स्ट आ जाता है खड़ी बोली या फिर कौरवी का उद्भव शौरसेनी अपभ्रंश के निम्नलिखित में से किस रूप से हुआ है? खड़ी बोली या कौरवी का उद्भव, और इसमें देखें तो हमारा सी आंसर है ऑप्शन ए वाला, तो कौन सी है यहाँ पर? ये उत्तरी रूप है। ये जो खड़ी बोली है इसको कौरवी के नाम से भी जाना जाता है और इसका जो विकास है ये शौरसेनी अपभ्रंश के उत्तरी रूप से हुआ था, तो यही जो यहाँ पर सी आंसर इसका रहेगा। इसके बाद है कृतिलता किस भाषा की रचना है? मगही, अपभ्रंश, मैथिली या खड़ी बोली की? कृतिलता। अब यहाँ पर देखें तो हमारा सी आंसर है ऑप्शन सी वाला, तो किसकी है ये? अपभ्रंश की है। कृतिलता रचना भी आ जाती है किनकी थी? तो विद्यापति जो है इनकी रचना है और विद्यापति जैन के द्वारा जो रचित है कृतिलता और कृति पताका, ये अपभ्रंश की रचनाएं हैं और इन्होंने अवधी और ब्रज भाषा में ये लिखी थी। तो आ जाता है कई बार किन की रचना है, तो ये विद्यापति की है। इसके बाद है अपभ्रंश का काल कौन सा है? काल जो है यहाँ पर कौन सा है जो ऑप्शन बी में दिया गया है, तो अपभ्रंश जो है इसका समय माना गया है 500 से 1000 ईस्वी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा, संस्कृत किस परिवार की भाषा है? आग्नेय, सेमेटिक, आर्य या द्रविड़ परिवार की संस्कृत भाषा। और यहाँ पर जो इसमें मानी गई है तो ये आर्य भाषा जो है इसकी मानी गई है, जो कि हिंदी और यूरोप भाषा परिवार की एक शाखा है। हिंदी, बांग्ला, मराठी, सिंधी, पंजाबी, नेपाली ये सभी इसी से उत्पन्न हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा, निम्नलिखित बोलियों में से किस बोली का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से नहीं हुआ है? बघेली है, बुंदेली है, कन्नौजी या फिर ब्रजभाषा है। तो किस बोली का विकास शौरसेनी अपभ्रंश से नहीं हुआ है? अब नहीं है कौन सा जो ऑप्शन ए में दिया गया है, तो ये जो बघेली जो है यही नहीं है।
तो शौरसेनी अपभ्रंश से बुंदेली, कन्नौजी, ब्रज, खड़ी बोली आदि जो बोलियां हैं। जबकि जो बघेली है ये पूर्वी की है। किसकी है? पूर्वी की। तो पूर्वी हिंदी से विकसित है ये। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा सिंधी भाषा का विकास किस अपभ्रंश से माना गया है? ब्राष्ट अपभ्रंश से, शौरसेनी से, मागधी से या पैशाची से? तो सिंधी भाषा का विकास किस अपभ्रंश से माना गया है? और इसमें रहेगा ऑप्शन ए। तो ये जो ब्राष्ट जो अपभ्रंश है तो इससे माना गया है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन है छत्तीसगढ़ी ये किस हिंदी की बोली है? तो ये पश्चिमी हिंदी की है, पहाड़ी की है, राजस्थानी की है या पूर्वी हिंदी की है? छत्तीसगढ़ी। और इसमें देखें तो हमारा आंसर है ऑप्शन डी वाला। तो किसकी है ये? पूर्वी हिंदी की इसे माना गया है। इसके बाद है हाड़ौती ये बोली है, तो पूर्वी राजस्थान की, दक्षिण की, पश्चिम की या उत्तर की? हाड़ौती बोली। और इसका जो संबंध है तो ये पूर्वी राजस्थान जो है इससे माना गया। और ये जो बोली है राजस्थान के कोटा, बूंदी और इसका जो आसपास का जो क्षेत्र है तो वहां पर बोली जाती है हाड़ौती। तो इसका संबंध किससे है? पूर्वी राजस्थान से। इसके बाद आ जाता है पाली भाषा। पाली भाषा जो इसका नाम क्या है? अपभ्रंश है, प्राकृत है, ब्राष्ट है या फिर मागधी है? पाली भाषा का, पाली भाषा के अन्य नाम की बात करें तो ये मागधी है, जो यहाँ पर ऑप्शन डी में दिया गया है। और संस्कृत से हिंदी तक भाषाओं का अगर हम क्रम देखें तो, तो सबसे पहले संस्कृत है, संस्कृत के बाद आ जाती है पाली, पाली के बाद आ जाती है प्राकृत, प्राकृत के बाद आ जाती है अपभ्रंश, अपभ्रंश के बाद आ जाती है हिंदी। तो इस प्रकार का जो क्रम है माना गया है, संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, हिंदी। तो पाली भाषा का अन्य नाम है मागधी। इसके बाद है मागधी अपभ्रंश से विकसित बोली कौन सी है? मालवी है, खड़ी बोली है, मगही है या ब्रज है? तो मागधी अपभ्रंश से विकसित बोली। अब इसमें देखें तो हमारा आंसर है ऑप्शन सी वाला। तो कौन सी है ये? मगही है। नेक्स्ट आ जाता है लहदा का विकास किससे हुआ है? राजस्थानी, पैशाची, गढ़वाली या मागधी से? लहदा का। अब इसमें देखें तो ऑप्शन है हमारा बी वाला। तो किससे हुआ है? ये पैशाची से हुआ है। इसके बाद इनमें से किसे पूर्वी भी कहा जाता है? मैथिली, ब्रज, भोजपुरी या बुंदेली को? पूर्वी। और यहाँ पर है ऑप्शन सी। तो कौन सी है? भोजपुरी। भोजपुरी जो है ये हिंदी की बोली है और इस पूर्वी या पूर्विया भी कहा जाता है। आपने उसको भी सुना होगा, जैसे आ, बिहारी जो है काम करने के लिए आते हैं, तो कुछ लोग जो उन्हें पूर्विया भी कहते हैं। तो ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं, पूर्वी या फिर पूर्बिया भी इसको कहा जाता है। जबकि ब्रज और बुंदेली पश्चिमी हिंदी से विकसित है। नेक्स्ट है, किस रचना के बारे में प्रसिद्ध है? इसे पढ़ने के लिए बहुत से लोगों ने हिंदी सीखी। तो कौन सी रचना के बारे में प्रसिद्ध है? परीक्षा गुरु, चंद्रकांता, गोदान या अद्भुत लाश। और इसमें जो माना गया है ऑप्शन बी को, तो इसे पढ़ने के लिए बहुत से लोगों ने हिंदी सीखी, तो ये थी चंद्रकांता। चंद्रकांता जो है ये देवकी नंदन खत्री के द्वारा रचित एक लोकप्रिय तिलस्मी उपन्यास है, जिसके बारे में कहा गया था कि इसे पढ़ने के लिए बहुत से लोगों ने हिंदी सीखी थी। और चंद्रकांता ये एक टीवी सीरियल है, आपने बचपन में इसे देखा भी होगा, चंद्रकांता की कहानी, राजा कुंवर। तो ये जो है वही सीरियल के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। तो देवकी नंदन खत्री जैन के द्वारा रचित है ये, तो एक प्रसिद्ध जो है टीवी सीरियल था ये चंद्रकांता। इसके बाद आ जाता है यहाँ पर इनमें से कौन सी भाषा जो है द्रविड़ भाषा नहीं है? मलयालम, तेलुगु, तमिल या फिर सौराष्ट्री। तो कौन सी भाषा है जो यहाँ पर द्रविड़ भाषा नहीं है? नहीं है कौन सी, जो ऑप्शन डी में आई है अर्थात जो सौराष्ट्री है। मलयालम, तेलुगु, तमिल, कन्नड़ जो भाषाएं हैं द्रविड़ परिवार की भाषाएं हैं, जबकि जो सौराष्ट्र है ये द्रविड़ परिवार की भाषा इसमें नहीं है, क्योंकि ये जो है जो गुजराती जो है गुजराती भाषा है, गुजराती, तो ये गुजराती भाषा की एक बोली है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से कौन सी भाषा द्रविड़ परिवार की भाषा है? तो द्रविड़ परिवार की इनमें से कौन से वाली है, और जो ऑप्शन डी में दी गई है अर्थात जो कन्नड़ भाषा है। इसके बाद आ जाता है पंजाबी भाषा का उद्भव किस अपभ्रंश से माना गया है? पैशाची, शौरसेनी, अर्धमागधी या फिर ब्राष्ट अपभ्रंश से। तो पंजाबी भाषा का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ है? और इसमें रहेगा ऑप्शन ए अर्थात जो पैशाची अपभ्रंश है, तो इससे माना गया है। नेक्स्ट आ जाता है किसे अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा गया है? अरिष्टनेमी, सरहपा, सबरपा या शंभु को। तो अपभ्रंश का वाल्मीकि कहा गया है, जो ऑप्शन यहाँ पर सी में आया है अर्थात जो शंभु है, तो इनको कहा गया है अपभ्रंश का वाल्मीकि। इनके पिता के नाम की बात करें तो इनके पिता का नाम था मारुतदेव और माता का नाम था पद्मिनी। इसके बाद है इनमें से खड़ी बोली हिंदी के पहले कवि कौन थे? अमीर खुसरो, सरहपा, शंभु या भारतेंदु। तो खड़ी बोली हिंदी के पहले कवि, और इसमें है हमारा ऑप्शन ए वाला, तो अमीर खुसरो है।
तो अमीर खुसरो जो है यहाँ पर इसका सी आंसर रहेगा और अमीर खुसरो जो है इनको पहेलियों और मुकरियाँ इनके लिए जाना जाता था। तो ऑप्शन है यहाँ पर ये वाला। इसके बाद जो हमारा यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, इनमें से खड़ी बोली का जो प्रथम महाकाव्य है कौन सा है? तो यहाँ पर खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है और इसमें जो है सी आंसर रहेगा ऑप्शन बी वाला। तो कौन सा है यहाँ पर? प्रिय प्रवास है। और कई बार आ जाता है कि जैसे प्रिय प्रवास है किनके द्वारा रचित है, तो अयोध्या सिंह उपाध्याय अरियोग इनके द्वारा रचित है खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य। रचनाएं की बात करें तो इसमें पदम प्रसून, चुबेते चुपदे, रस कलश ये आ जाते हैं। इसके बाद है इनमें से कौन सी भाषा भारोपीय भाषा परिवार की शाखा है? तो भारोपीय परिवार की भाषा परिवार की एक शाखा है इसमें भारोपीय परिवार की, तो कौन से वाली है? और इसमें जो हमारा सी आंसर रहेगा ऑप्शन सी वाला, तो कौन सी है यहाँ पर? अरमानी है। अरमानी जो भाषा है ये भारोपीय भाषा परिवार की शाखा है। और ये जो भाषा है मेसोपोटामिया और काकेशस पर्वत की मध्यवर्ती घाटियों और काले सागर के दक्षिण पूर्वी प्रदेश में ये बोली जाती है। तो ऑप्शन जो है यहाँ पर इसका रहेगा सी वाला। इसके बाद है निबट्टा, इनमें से किसकी उपबोली है? तो निबट्टा किन की है? तो ये बघेली की है। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर है ऑप्शन आएगा बी वाला। इसके बाद आ जाता है संत सिंगा की भाषा क्या थी? पंजाबी, अवधी, राजस्थानी या निमाड़ी? संत सिंगा की भाषा। और यहाँ पर है हमारा ऑप्शन डी वाला। तो कौन सी है यहाँ पर? ये निमाड़ी है, क्योंकि संत सिंगा जी जो है मध्य प्रदेश के निमाड़ के एक प्रसिद्ध संत थे और उन्हें पशु रक्षक देव के रूप में भी पूजा जाता है। तो संत सिंगा की भाषा जो है इसका संबंध है निमाड़ी से। इसके बाद है पाली भाषा के सर्वप्रथम जो व्याकरण है यहाँ पर इनमें कौन थे? महर्षि पतंजलि, पाणिनि, कात्यायन, कात्यायन होगा यहाँ पर ये, या फिर हेमचंद्र। और इसमें जो हमारा सी आंसर है ऑप्शन जो है सी को माना गया है। तो यहाँ पर हो सकता है इसमें कुछ यहाँ शायद जो मिसप्रिंट है यहाँ पर, क्योंकि जो ये भगवान बुद्ध जो हैं तो भगवान बुद्ध के दस शिष्यों में से एक परम रिद्धिमान शिष्य इनको माना गया था। तो शायद ये कुछ यहाँ पर मिस है इसमें। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा यहाँ पर, बनाफरी इनमें से किस बोली की एक उपभाषा है, उपबोली है? तो कोरवी, बघेली, ब्रज या किसी की भी नहीं।
और इसमें जो है ऑप्शन रहेगा हमारा डी वाला, तो मतलब कोई सी भी नहीं है। तो बुनाफरी जो है ये बुंदेली की उपबोली है। किसकी है? बुंदेली की है। तो जो इनमें ऑप्शन में जो है नहीं दिया गया है, तो बुंदेली जो है यहाँ पर इसका सी आंसर रहेगा, तो बुंदेली की है। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा, नेक्स्ट में आ जाता है ब्रजभाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? शौरसेनी, अर्धमागधी, मागधी या पैशाची से ब्रजभाषा का। और यहाँ पर है ऑप्शन ए वाला, तो ये शौरसेनी जो है इसको माना गया है। नेक्स्ट आ जाता है पूर्वी हिंदी की दो बोलियों का सही युगम कौन सा है? तो पूर्वी हिंदी की दो बोलियों का सही युगम, तो सही वाला आपने बताना है, सही जो ऑप्शन डी में है, तो अवधी और छत्तीसगढ़ी ये आ जाते हैं इसमें। पूर्वी हिंदी का जो विकास है यह अर्धमागधी अपभ्रंश से माना गया है। नेक्स्ट आ जाता है संविधान की आठवीं जो अनुसूची है, इनमें से कितनी भाषाओं का उल्लेख हुआ है? 21, 23, 22 या फिर 24 का। तो संविधान की जो आठवीं अनुसूची है और इसमें जो है ऑप्शन रहेगा सी वाला, तो कितने हैं यहाँ पर जो 22 जो भाषाएं हैं इनको माना गया है। 22 कौन सी है जिसमें कश्मीरी, सिंधी, हिंदी, बांग्ली, पंजाबी, असमिया, उड़िया, गुजराती, मराठी, तेलुगु, कन्नड़, तमिल, उर्दू, मलयालम, संस्कृत, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, संथाली, डोंगरी, मैथिली, बोडो। तो इस प्रकार से जो 22 भाषाएं हैं ये आ जाती हैं। इसके बाद है खड़ी बोली इनमें से किस अपभ्रंश से निकली है? तो खड़ी बोली किस अपभ्रंश से निकली है, और इसमें देखें तो ऑप्शन आएगा हमारा बी वाला, तो किससे निकली है? शौरसेनी से जो भाषा है उपभाषा से निकली आई है। तो खड़ी बोली जो है पश्चिमी हिंदी उपभाषा के अंतर्गत है, आती है। खड़ी बोली शौरसेनी अपभ्रंश से निकली है और पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत खड़ी बोली के अतिरिक्त ब्रजभाषा, हरियाणवी, बुंदेली और कन्नौजी ये बोलियां आ जाती हैं। इसके बाद इनमें से कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा है? बांग्ला, मराठी, तेलुगु या फिर ओडिया। तो कौन सी है यहाँ पर द्रविड़ भाषा? और इसमें जो ऑप्शन रहेगा सी वाला, तो ये तुलु जो भाषा है ये आ जाती है इसमें द्रविड़ परिवार की। कर्नाटक जो राज्य है इसके पश्चिमी किनारे में स्थित दक्षिणी कन्नड़ और उडुपी जिलों में और उत्तरी केरल के कुछ भागों में ये प्रचलित है। पहले जो है ये ब्राह्मण वैदिक और जो संस्कृत साहित्य लिखने के लिए तिगलरी नामक लिपि का उपयोग करते थे और अब तुलु लिखने के लिए कन्नड़ लिपि का प्रयोग किया जाता है। दक्षिणी कन्नड़ उडुपी जिले के अधिकांश लोगों की मातृभाषा यही तुलु है। तो द्रविड़ भाषा जो है इसकी है तुलु। इसके बाद आ जाता है चंदायन किस भाषा का एक काव्य है? राजस्थानी, पहाड़ी, अवधी या मैथिली का चंदायन। और इसमें है ऑप्शन सी, तो किसका है यहाँ पर? ये अवधी का है।
चंदायन जो है मुल्ला दाऊद द्वारा अवधी भाषा में लिखा गया एक सूफी प्रेम काव्य है और इसमें जो है इसके नायक जो है लोर और नायिका चंद्र चंदा, इनकी प्रेम कथा वर्णित है। इसके बाद है इनमें से कौन सा कथन जो है एक सही नहीं है। अब सही नहीं है इनमें कौन से वाला, जो ऑप्शन ए में आया है कि असमिया उड़िया का विकास मागधी अपभ्रंश से नहीं हुआ है, तो यही जो है इसमें नहीं है, क्योंकि असमिया, उड़िया, बिहारी तथा बांग्ला भाषा का विकास मागधी अपभ्रंश से हुआ है। इसके बाद है हिंदी भाषा के उद्भव का जो सही अनुक्रम कौन सा है। हिंदी भाषा के उद्भव का सही अनुक्रम, सही अनुक्रम कौन सा है जो ऑप्शन डी में दिया गया है, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और हिंदी। तो इस प्रकार का क्रम है इनका। नेक्स्ट आ जाता है बघेली का प्रमुख क्षेत्र कौन सा है? मिर्जापुर, देवरिया, गोरखपुर या शाहबाद। तो बघेली का प्रमुख क्षेत्र है और जो यहाँ पर दिया गया है ऑप्शन ए में कौन सा है, यहाँ पर मिर्जापुर है। इसके बाद है इनमें से किस जिले में कन्नौजी बोली जाती है? उरई, झांसी, जालौन या हरदोई में। कन्नौजी कहाँ पर बोली जाती है? तो ये जो हरदोई जो है, हरदोई जिला, तो वहां पर बोली जाती है। हरदोई जो इसके अतिरिक्त इटावा, शाहजहांपुर, कानपुर, पीलीभीत, तो वहां पर भी कन्नौजी जो है यही बोली जाती है। इसके बाद है भारत में कितने प्रकार के भाषा परिवार हैं? चार, छः, पाँच, सात कितने हैं? और यहाँ पर है ऑप्शन सी वाला, अर्थात कितने हैं? पांच है। आर्य भाषा परिवार हो गए, द्रविड़ है, ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार है, चीनी तिब्बती और अंडमानी भाषा परिवार। तो इस प्रकार से पांच परिवार हैं। इसके बाद है मैथिली किस राज्य में ज़्यादा बोली जाती है? पंजाब, बिहार, छत्तीसगढ़ या राजस्थान में मैथिली। मैथिली जो बोली जाती है कहाँ पर? तो ये बिहार में बोली जाती है। मैथिली जो बोली है इसका विकास मागधी अपभ्रंश से माना गया है। नेक्स्ट आ जाता है कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा है? तेलुगु, बांग्ला, ओडिया या फिर मराठी। तो द्रविड़ भाषा है और जो यहाँ पर दी गई है ऑप्शन ए में जो तेलुगु है। इसके बाद है इनमें से ढूंढानी कौन है, किस नाम से भी जाना जाता है? मारवाड़ी, जयपुरी, राजस्थानी या मेवाती। ढूंढानी अन्य नाम से भी जाना जाता है कौन सी, जो ऑप्शन बी में दी गई है अर्थात जयपुरी। राजस्थान का जो पूर्वी भाग है जयपुर, अजमेर, किशनगढ़, तो वहां पर बोली जाती है और केंद्र इसका जयपुर है। नेक्स्ट आ जाता है बाट भाषा, ये कहा गया है। तो बाट भाषा जो है इनमें से किन्हें कहा गया है? और इसमें देखें तो ऑप्शन आएगा ये वाला, अर्थात जो डिंगल है, तो इसको कहा गया है बाट भाषा।
नेक्स्ट आ जाता है पूर्वी हिंदी का जो उद्भव है किस अपभ्रंश से माना गया है? पूर्वी हिंदी का उद्भव और ये माना गया है अर्धमागधी अपभ्रंश से, जो ऑप्शन सी में है। पूर्वी हिंदी भाषा के अंतर्गत जो है ये अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी जो बोलियां हैं ये आ जाती हैं। इसके बाद है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश है? तो भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, अनुच्छेद की बात करें तो ऑप्शन आएगा सी वाला, तो ये है तीन सौ इक्यावन। नेक्स्ट है सूरीनाम, मॉरिशस, गुयाना में बोले जाने वाली जो बोली है कौन सी है? राजस्थानी, ब्रज, भोजपुरी या फिर गढ़वाली। सूरीनाम, मॉरिशस और गुयाना यहाँ पर बोली जाने वाली जो ऑप्शन सी में दी गई है अर्थात कौन सी है? ये भोजपुरी है। इसके बाद है संविधान के किस अनुच्छेद में सरकार के उन कर्तव्यों एवं दायित्वों का उल्लेख किया गया है जिनका पालन हिंदी के प्रचार प्रसार और विकास के लिए किया जाता है? तो संविधान के किस अनुच्छेद में सरकार के उन कर्तव्यों और दायित्वों का उल्लेख है जिनका पालन हिंदी के प्रचार प्रसार और विकास के लिए किया जाता है, जो यहाँ पर ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ये अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन है, तो ऑप्शन जो है यहाँ पर हो जाएगा सी। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, इनमें से किस राज्य में सबसे पहले देवनागरी लिपि का प्रयोग हुआ था? तो देवनागरी लिपि का प्रयोग हुआ था जो ऑप्शन ए में दी गई है, अर्थात कहाँ पर? गुजरात। इसके बाद है देवनागरी लिपि जो मूलतः ये वर्णात्मक है, प्रतीक है, चित्र है या अक्षरात्मक है देवनागरी लिपि। और इसको जो माना गया है तो ये क्या है? अक्षरात्मक इसको माना गया है। भारतीय लिपि है जिसमें अनेक भारतीय और विदेशी भाषाएं लिखी जाती हैं। इसके बाद है यह बोली पूर्वी हिंदी वर्ग की बोली नहीं है, तो कौन सी बोली है जो पूर्वी हिंदी वर्ग की नहीं है? बुंदेली, अवधी, छत्तीसगढ़ी या फिर बघेली। और इसमें देखें तो ऑप्शन है हमारा सी, अर्थात जो छत्तीसगढ़ है। इसके बाद आ जाता है नेक्स्ट। नेक्स्ट में है हमारा हिंदी की आदि जननी माना गया है अपभ्रंश, संस्कृत, प्राकृत या पाली को। तो हिंदी की आदि जननी कौन सी है? आदि जननी जो है यहाँ पर कौन सी है? तो ये संस्कृत है। संस्कृत, पाली, प्राकृत से होती हुई अपभ्रंश तक पहुंचती है। सबसे पहले संस्कृत, फिर पाली, प्राकृत, फिर अपभ्रंश, हिंदी, तो इस प्रकार से। नेक्स्ट है वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप कौन सा है? तो वर्तमान हिंदी का प्रचलित रूप कौन सा है? तो ये खड़ी बोली है, तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर ए वाला। इसके बाद है अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ है? ब्राह्मी, खरोष्ठी, कुटिल या शारदा से। तो अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास, और जो ऑप्शन ए में है अर्थात जो ब्राह्मी है। इसके बाद है कन्नौजी बोली किस जनपद में बोली जाती है? मेरठ, हरदोई, देहरादून या मथुरा में कन्नौजी बोली। और इसमें है ऑप्शन सी, तो कहाँ पर है? हरदोई जनपद में। और मेरठ जब वहां पर खड़ी बोली बोली जाती है।
नेक्स्ट इनमें से भोजपुरी क्षेत्र नहीं है, कौन से वाला है? जो ऑप्शन सी में दिया गया है इलाहाबाद। तो ये मिर्जापुर, देवरिया, बलिया ये आते हैं भोजपुरी क्षेत्र के अंतर्गत, जबकि जो इलाहाबाद जो है ये अवधी के अंतर्गत आता है, अवधी, अवधी बोली। इसके बाद है फैजाबाद जनपद में बोले जाने वाली बोली कौन सी है? तो फैजाबाद जो है इसमें बोली जाती है कौन सी? अवधी, जो ऑप्शन डी में है। नेक्स्ट आ जाता है इनमें से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है? तो कौन से वाली है जो उत्तर प्रदेश की नहीं है? और यह है जो ऑप्शन डी में है, अर्थात जो बघेली है। ब्रज, अवधी, भोजपुरी, तो यह उत्तर प्रदेश की बोली है, जबकि जो बघेली जो है ये मध्य प्रदेश की है, मध्य प्रदेश। इसके बाद है बहराइच, सुल्तानपुर, रायबरेली किस बोली के क्षेत्र हैं? क्षेत्रों की बात करें तो इसमें रहेगा ऑप्शन डी जो अर्थात जो अवधी है। नेक्स्ट आ जाता है आयो शब्द किस बोली से निकला है, किस बोली का है आयो? और इसमें है ऑप्शन सी, तो किससे है? ये ब्रज से है, ब्रज बोली का है आयो, गयो, करियो। नेक्स्ट आ जाता है रामचरितमानस किस भाषा में रचित है, किस भाषा में हुई है इसकी रचना? और इसमें जो है ऑप्शन रहेगा सी, अर्थात कौन सी? अवधी भाषा में। और ये जो भाषा है प्राकृत से शौरसेनी में अपभ्रंश हुई और आधुनिक हिंदी की और बड़ी जो खड़ी बोली का पूर्व रूप थी। नेक्स्ट आ जाता है हमारा खड़ी बोली हिंदी का अन्य नाम, अन्य सही नाम कौन सा है? खड़ी बोली हिंदी का अन्य नाम। और जो ये ऑप्शन बी में दिया गया है अर्थात जो कोरवी है, क्योंकि खड़ी बोली जो है हिंदी पश्चिमी हिंदी भाषा की जो वर्ग है उसकी बोली है और अन्य नाम इसका कोरवी है। और दिल्ली, मेरठ, सहारनपुर, देहरादून, तो ये वाले जो क्षेत्र है वहाँ पर बोली जाती है। नेक्स्ट है हमारा साकेत की भाषा का अत्यंत शिष्ट और प्रौढ़ रूप मिलता है, तो ये अवधी, ब्रज, पाली या खड़ी बोली। और इसमें है ऑप्शन डी, किसमें मिलता है? तो खड़ी बोली में मिलता है। साकेत किन की रचना आ जाता है कई बार, तो मैथिली शरण गुप्त जो है इनकी रचना है साकेत। और महात्मा गांधी जो है इन्होंने इन्हें राष्ट्र कवि की उपाधि दी थी। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा, इसमें है किस भाषा की लिपि देवनागरी नहीं है? तो कौन सी भाषा की लिपि देवनागरी नहीं है? जो ऑप्शन सी में दी गई है अर्थात जो तमिल है। नेक्स्ट आ जाता है इनमें से कौन सी भाषा भारत यूरोपीय अर्थात भारोपीय भाषा परिवार की नहीं है? तो भारोपीय परिवार की एक भाषा नहीं है, कौन से वाली? जो ऑप्शन सी में है अर्थात जो तमिल है।
नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी भाषा भारोपीय परिवार की नहीं है? तो इनमें कौन से वाली है? तो इनमें है ऑप्शन सी अर्थात तमिल। नेक्स्ट आ जाता है हमारा क्वेश्चन यहाँ पर, अवधी बोली का अन्य नाम है कौशली, बैगानी, बनाफरी या मघेसी। अवधी बोली का अन्य नाम है। और यहाँ पर जो हमारा आंसर है ऑप्शन रहेगा ये वाला, तो कौन सी है? ये कौशली है। अवधी बोली का अन्य नाम है कौशली। लखनऊ, फतेहपुर, मिर्जापुर, फैजाबाद, प्रतापपुर, प्रतापगढ़, सीतापुर, रायबरेली, बाराबंकी, तो ये जो क्षेत्र है वहां पर बोली जाती है। नेक्स्ट आ जाता है भारतीय संविधान में जो 22 भाषाएं इनका आधिकारिक भाषा का दर्जा दिया गया है, तो जिनमें यह भाषा एक शामिल नहीं है, तो 22 भाषाओं में से मतलब कह सकते हैं कि आप एक नहीं है। तो जो ऑप्शन बी में दी गई है अर्थात जो भोजपुरी है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। नेक्स्ट में है भारत के उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों का भाषा संबंधी निर्देश किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो भारत के उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों का भाषा संबंधी निर्देश, और इसमें है ऑप्शन सी अर्थात अनुच्छेद 348 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद है 210 इसमें निर्देशित है, तो इसमें क्या निर्देशित है? इसमें है जो ऑप्शन बी में दिया गया है विधानमंडल में प्रयुक्त होने वाली भाषा के बारे में। नेक्स्ट आ जाता है खड़ी बोली हिंदी किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? खड़ी बोली हिंदी किस उपभाषा के अंतर्गत आती है? और इसमें है ऑप्शन डी, तो ये आती है पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। इसके बाद है भारत में बोली जाने वाली प्रमुख भाषाओं के परिवार किस विकल्प में दिखाए गए हैं? तो भारत में बोली जाने वाली प्रमुख भाषाओं के परिवार, और इसमें है ऑप्शन डी भारोपीय, आग्नेय, द्रविड़, तिब्बती, धर्मी में। नेक्स्ट आ जाता है हिंदी भाषा में कितनी बोलियां हैं? पंद्रह, अठारह, पच्चीस या फिर बाईस। तो हिंदी भाषा में बोलियां पूछी गई है तो कितनी है? तो ये अठारह है। अठारह तो है बोलियां और पांच है उपभाषाएं। उपभाषाएं जैसे कि ऊपर क्वेश्चन आया था उसमें हमने पढ़ा था, तो अठारह बोलियां और पांच उपभाषाएं हैं। इसके बाद आ जाता है इनमें से किस देश में हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने एवं बोलने में किया जाता है? हिंदी भाषा का प्रयोग लिखने और बोलने में किया जाता है कौन सा? तो यह है मॉरिशस, जो ऑप्शन डी में दिया गया है। मॉरिशस मॉरिशस के अतिरिक्त अगर हम बात करें तो फिजी, सूरीनाम, त्रिनिदाद, म्यांमार, तो यहाँ पर भी जो है हिंदी की अनेक पत्र पत्रिकाएं प्रकाशित होती है। ये मॉरिशस है। नेक्स्ट इनमें से कौन सी व्याकरण और वर्तनी से शुद्ध भाषा कहलाती है? व्याकरण और वर्तनी से, तो इनमें कौन से वाली है? और यह ऑप्शन डी में दी गई है अर्थात मानक भाषा।
इसके बाद है सूरसागर किस भाषा की रचना है और किसकी है, तो ऑप्शन रहेगा सी वाला हमारा, तो जो ब्रज है इसकी है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट में आ जाता है हमारा रामचरितमानस जो है इसकी भाषा, तो किस भाषा में है और ये है अवधी में, तो ऑप्शन हो जाएगा ये वाला। और किन की रचना है? गोस्वामी तुलसीदास की, अवधी भाषा में लिखा था इन्होंने पंद्रह सौ चौहत्तर में, पंद्रह सौ चौहत्तर में। नेक्स्ट है हिंदी दिवस मनाया जाता है। आसान क्वेश्चन है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भी है हिंदी की दृष्टि से। तो हिंदी दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष चौदह सितंबर को, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है इसे मान्यता मिली थी। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा, नेक्स्ट में आ जाता है सूरदास ने किस भाषा में सूरसागर लिखा था, तो कौन सी भाषा में लिखा था, तो ये था ब्रज भाषा में। इसके बाद है एक द्रविड़ परिवार की भाषा नहीं है, तो द्रविड़ परिवार की नहीं है इनमें, तो कौन से वाली है, तो ये है एस्तोनी, तो यही नहीं है। द्रविड़ परिवार में तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम ये आ जाती है। इसके बाद है संथाली भाषा किस भाषा परिवार से संबंध रखती है, संथाली, और इसका जो संबंध है तो ये आस्ट्रिक जो परिवार है तो इससे माना गया है। कहाँ पर बोली जाती है? असम, झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, बिहार, त्रिपुरा, बंगाल, तो वहाँ पर बोली जाती है। इसके बाद है पहाड़ी हिंदी का विकास किस अपभ्रंश में माना गया है, पहाड़ी हिंदी का, और यहाँ पर है ऑप्शन डी, तो ये है खस में, खस अपभ्रंश से माना गया है। नेक्स्ट आ जाता है प्रिय प्रवास की भाषा कौन सी है, प्रिय प्रवास या फिर रचना किन की थी ये, तो यहाँ पर तो है ऑप्शन बी खड़ी बोली में, तो भाषा तो है खड़ी बोली, और रचना की बात करें तो यह अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोग जो है इनके द्वारा खड़ी बोली में लिखा गया था। ये प्रथम महाकाव्य है और इनको जो प्रसिद्धि है ये इसी से मिली थी, प्रिय प्रवास से। इसके बाद है बघेली बोली का संबंध किस उपभाषा से है, बघेली बोली का, और यहाँ पर है ऑप्शन बी पूर्वी हिंदी। पूर्वी हिंदी का विकास अर्धमागधी अपभ्रंश जो है इससे हुआ है। नेक्स्ट है हिंदी की कितनी उपभाषाएं हैं, और जैसे कि क्वेश्चन आया था तो हमने इसमें बात की थी, तो ये पांच हैं, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी, बिहारी। इसके बाद है पद्मावत की भाषा कौन सी है या फिर किन की रचना है, तो मलिक मोहम्मद जायसी जो है इनके द्वारा लिखी गई थी पद्मावत, और भाषा की बात करें तो ये अवधी भाषा में है और इनकी रचना दोहर छंदों में आई है।
नेक्स्ट आ जाता है ब्रजभाषा का क्षेत्र एक नहीं है, तो ये कौन सा है? नहीं है कौन सा, जो ऑप्शन बी में दिया गया है, तो ये सरगुजा जो है यही नहीं है। इसके बाद है बिहारी हिंदी की बोली का नाम क्या है? तो बिहारी हिंदी की बोली का नाम और ये है जो ऑप्शन ए में दिया गया है, अर्थात मगही। नेक्स्ट है बिहारी सतसई किस भाषा का काव्य ग्रंथ है? ये ब्रज का, खड़ी बोली का, अवधी का या भोजपुरी का? बिहारी सतसई। और यहाँ पर है ऑप्शन ए, तो कौन सी का है? ये ब्रज भाषा का है। सोलह सौ बासठ जो है उसमें लिखी गई थी ये, और दोहा छंद में है। और कितने हैं इसमें दोहों की संख्या? तो दोहों की संख्या सात सौ उन्नीस इसमें मानी गई है। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा, नेक्स्ट में आ जाता है हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली है, तो ये कौन सी है? और इसमें देखें तो ऑप्शन आएगा ये वाला, अर्थात जो पूर्वी हिंदी है। तो छत्तीसगढ़ी जो है ये पूर्वी हिंदी जो है इसके अंतर्गत आती है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट में हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास का जो सही क्रम है वो आपने बताना है। सही क्रम की अगर हम यहाँ पर बात करें तो ऑप्शन आएगा ये वाला, तो संस्कृत है, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, शौरसेनी, पश्चिमी हिंदी और खड़ी बोली। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर ये क्वेश्चन है, तो ये वाला जो क्रम है आपने याद रखना है, संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, शौरसेनी, पश्चिमी हिंदी और खड़ी बोली। नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पर क्वेश्चन है, घनानंद जो है इनकी कृतियाँ किस भाषा में है? तो कृतियों की बात करें तो ऑप्शन आएगा हमारा सी वाला, तो किसमें है? यहाँ पर ये ब्रज भाषा में है। और ग्रंथों की अगर हम बात करें तो जिसमें सुजान सागर, विरह लीला, कोकसार, रसकेली, वल्ली और पाखंड, तो ये इनकी कृतियां हैं। नेक्स्ट आ जाता है मेवाती किस भाषा वर्ग की बोली है? पूर्वी, राजस्थानी, बिहारी या पहाड़ी हिंदी की मेवाती। और इसमें है ऑप्शन बी हमारा, तो किसकी है ये? राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत आती है। पूर्वी हिंदी की अगर हम बात करें तो इसमें अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी ये आ जाती है। और बिहारी हिंदी की अगर हम बात करें तो इसके अंतर्गत भोजपुरी, मैथिली और मागधी। और पहाड़ी हिंदी की अगर हम बात करें तो पश्चिमी पहाड़ी और मध्य पहाड़ी बोलियां इसमें आती है। नेक्स्ट जो हमारा यहाँ पर क्वेश्चन है, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना हिंदी भाषा का प्रकाशन वर्ष कौन सा है? प्रकाशन वर्ष कौन सा है जो ऑप्शन बी में दिया गया है, तो कौन सा है यहाँ पर अठारह सौ नब्बे ईस्वी। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा ब्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? शौरसेनी, मागधी, अर्धमागधी या अपभ्रंश से ब्रज भाषा का विकास। और यहाँ पर है ऑप्शन ए, तो शौरसेनी अपभ्रंश से ये माना गया है।
इसके बाद है खड़ी बोली का एक अन्य नाम है अंतर्वेदी, प्राची, कौरवी या हरियाणवी। खड़ी बोली का अन्य नाम कौन सा है जो ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ये है कौरवी। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन आ जाता है, लिपि के विकास का क्रमिक सोपान है। तो लिपि के विकास का क्रमिक सोपान, क्रमिक सोपान कौन सा है जो ऑप्शन सी में दिया गया है, तो जिसमें चित्रलिपि, सूत्रलिपि, प्रतीकात्मक लिपि और भावात्मक लिपि, तो ये जो है यहाँ पर इसमें आ जाते हैं। तो इस प्रकार इनका क्रम है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हिंदी के विकास के संबंध में निम्न अंकित कथनों में एक असत्य है। तो जो यहाँ पर असत्य है, गलत है, वो आपने इनमें बताना है कि कौन से वाला है। गलत की बात करें तो जो ऑप्शन ए में दिया गया है हिंदी के विकास संयोगात्मक भाषा के रूप में हुआ है, तो यही जो है यहाँ पर इसमें गलत है। इसके बाद आ जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा भाषा योग। भाषा योग वशिष्ठ का रचना काल है। तो भाषा योग वशिष्ठ का रचना काल की अगर हम बात करें तो ये सत्रह सौ इकतालीस ईस्वी माना गया है। और ये जो राम प्रसाद निरंजनी जो है इन्होंने की थी। नेक्स्ट आ जाता है निम्नलिखित बोलियों में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में सामान्यतः नहीं बोली जाती है। तो कहाँ पर उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है, तो ये कौन से वाली है जो ऑप्शन ए में दी गई है, अर्थात मैथिली। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानक हिंदी का आधार कौन सा है। मानक हिंदी के आधार की बात करें तो ऑप्शन ए रहेगा यहाँ पर, तो कौन सी है, ये खड़ी बोली है। इसके बाद आ जाता है अपभ्रंश में कृष्ण काव्य के जो प्रणेता हैं, तो ये इनमें कौन है, अपभ्रंश में कृष्ण काव्य के प्रणेता, और यह है पुष्पदंत जो ऑप्शन ए में दिए गए हैं। समय की बात करें तो इनका जो समय दसवीं सदी माना गया है। रचनाओं की अगर हम बात करें तो यहाँ पर महापुराण, तीर्थकर एवं रामकृष्ण का चरित्र, चौसठ महापुरुषों की कथा, दूसरा है यहाँ पर जयकुमार चिरऊ, तीसरा है जसहर चिरऊ, चौथा है आदि पुराण और पांचवें नंबर का है उत्तर पुराण। तो इस प्रकार से जो है यहाँ पर इनकी रचनाएं ये रहेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में आर्य भाषा जो है इनका आरंभ कब हुआ था? आर्य भाषा का आरंभ, और आरंभ की बात करें तो ऑप्शन रहेगा बी वाला, तो ये मानी गई है पंद्रह सौ ईस्वी पूर्व जो है इसके आसपास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास की दृष्टि से प्राकृत की विकास की दृष्टि से प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम कौन सा है? पाली, संस्कृत, हिंदी या अवहट्ठ। तो विकास की दृष्टि से प्राकृत की पूर्वकालीन अवस्था का नाम और यह है पाली, जो ऑप्शन ए में दिया गया है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन है, हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली है तो कौन सी है? पूर्वी हिंदी की है, पश्चिमी की है, पहाड़ी या राजस्थानी हिंदी की? तो हिंदी भाषा की बोलियों के वर्गीकरण के आधार पर छत्तीसगढ़ी बोली और इसको माना गया है पूर्वी हिंदी में, जो ऑप्शन ए में दी गई है। इसके बाद है हमारा निम्नलिखित बोली में से कौन सी बोली उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है? तो उत्तर प्रदेश में नहीं बोली जाती है कौन सी, जो ऑप्शन डी में आई है, अर्थात जो मैथिली जो है यही नहीं बोली जाती है। इसके बाद है कौन सी प्राचीन भाषा नहीं है? अपभ्रंश, पंजाबी, प्राकृत या संस्कृत। तो यहाँ पर प्राचीन जो भाषा है ये नहीं है। प्राचीन भाषा की अगर हम बात करें जो ऑप्शन बी में दी गई है पंजाबी, तो यही जो है यहाँ पर जो प्राचीन जो है इसको नहीं माना गया है। और लिपि कौन सी है? तो ये गुरु गुरुमुखी लिपि जो उसमें लिखी जाती है। इसके बाद है कौन सी बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है? तो यहाँ पर एक बोली उत्तर प्रदेश की नहीं है तो कौन सी वाली है? और जो ऑप्शन डी में दी गई है अर्थात जयपुरी, तो यही जो है यहाँ पर इसकी नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन है इलाहाबाद में बोली जाने वाली एक बोली है, ब्रज, अवधी, खड़ी बोली या भोजपुरी, इलाहाबाद की। और यहाँ पर एक ऑप्शन बी, तो कौन सी है? ये अवधी है। अवधी भाषा का जो क्षेत्र है ये अयोध्या, लखनऊ, इलाहाबाद, रायबरेली, सीतापुर, फैजाबाद, गोंडा, प्रतापगढ़, ये वाले क्षेत्र है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हिंदी के अतिरिक्त कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो हिंदी के अतिरिक्त, और यहाँ पर रहेगा ऑप्शन डी, तो कौन सी है? ये नेपाली है। इसके बाद है मराठी और नेपाली भाषा ये कौन सी लिपि में लिखी जाती है? मराठी और नेपाली, और इनकी लिपि की बात करें तो ये ऑप्शन बी रहेगा हमारा, तो ये शारदा में है। मराठी और नेपाली, तो ये शारदा जो है इसमें लिखी जाती है। इसके बाद है नेक्स्ट हमारा, भाषा में अभिव्यक्ति के कितने रूप हैं? तीन, चार, दो या फिर पाँच। तो भाषा में अभिव्यक्ति के रूप और कितने हैं? तो ये तीन माने गए हैं, लिखित, मौखिक और सांकेतिक। एक तो आप लिखकर काम कर सकते हैं, दूसरे को बोलकर कर सकते हैं और कुछ काम आप संकेत के द्वारा भी कर सकते हैं। तो तीन रूप यहाँ पर माने गए हैं। इसके बाद आ जाता है महत्वपूर्ण कृति है कृष्णायन। उत्तर प्रदेश की बोलियों में से किस बोली में यह लिखी गई है? कृष्णायन।
और इसकी बात करें तो ऑप्शन आएगा बी वाला, तो अवधी बोली जो है इसमें ये लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, निम्न में से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? तो जो पूर्वी हिंदी है इसके अंतर्गत नहीं आती है, ये कौन सी वाली है? अब यहाँ पर देखें तो ऑप्शन जो डी में दी गई है मगही, तो यही नहीं आती है। पूर्वी हिंदी की अगर हम बात करें तो इसमें अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी ये आ जाती है। बिहारी हिंदी की बात करें तो इसमें मैथिली, मगही, भोजपुरी आ जाती है। राजस्थानी की अगर हम बात करें तो मेवाती, मालवी, मारवाड़ी, जयपुरी ये आ जाती है। और अगर हम पश्चिमी हिंदी की बात करें तो इसमें ब्रज, खड़ी बोली, कन्नौजी, हरियाणवी, बुंदेली ये वाली आ जाती है। इसके बाद क्वेश्चन है हमारा, हिंदी को राजभाषा के रूप में संवैधानिक मान्यता मिली थी, तो ये कब मिली थी? और यहाँ पर है ऑप्शन बी हमारा, तो कब मिली थी ये? चौदह सितंबर और उन्नीस सौ उनचास को भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा मतलब जो ऑफिशियल जो लैंग्वेज है इसके रूप में मान्यता दी गई थी। इसके बाद हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? तो कौन सी यहाँ पर एक पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है? पश्चिमी हिंदी की एक बोली नहीं है, कौन सी? जो ऑप्शन डी में दी गई है, अर्थात जो ये बघेली जो है यही नहीं है। बघेली जो बोली है ये पूर्वी हिंदी जो होती है इसके अंतर्गत आती है और इसका जो विकास है अर्धमागधी अपभ्रंश से हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन हमारा, हिंदी भाषा के विकास का सही क्रम कौन से वाला है? तो अब तक तो जो आपके क्वेश्चन याद हो चुका होगा, जो ऑप्शन ए में दिया गया है पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, हिंदी। अगर पहले संस्कृत होता तो संस्कृत आ जाता, तो संस्कृत इसमें नहीं है तो पाली से शुरू हो जाएगा। इसके बाद है देवनागरी लिपि जो इसका विकास कौन सी लिपि में हुआ है? देवनागरी लिपि का विकास किसमें हुआ है? तो ये हुआ है ब्राह्मी लिपि में, जो ऑप्शन बी में दी गई है। वर्तमान में जो देवनागरी जो है ये हिंदी के अलावा संस्कृत, मराठी, कोंकणी और नेपाली भाषाओं की भी लिपि है। इसके बाद है भारत में भाषा के आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था? तो भाषा के आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था? तो इसमें देखें तो हमारा जो इसमें सी आंसर है ऑप्शन सी वाला माना गया है, तो इसमें जो है आंध्र प्रदेश ये आ जाएगा। भाषा आधार पर सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था और कब हुआ था? तो एक नवंबर और उन्नीस सौ छप्पन को। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इनमें से किस राज्य की मुख्य राजभाषा हिंदी नहीं है? तो मुख्य राजभाषा हिंदी नहीं है तो ये कौन सी है? और यहाँ पर एक ऑप्शन सी, तो कौन सी है? ये असम है। नेक्स्ट आ जाता है भारतीय संविधान के अनुसार हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी का प्रयोग कितने वर्षों तक करने का सुझाव दिया गया था? चौदह, पंद्रह, बीस या हमेशा। भारतीय संविधान के अनुसार हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी का प्रयोग, और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन बी है, तो ये था पंद्रह वर्षों तक।
इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, इनमें से कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? तो जैसे कि क्वेश्चन पहले आया था, भारतीय संविधान में जो बाईस भाषाएं हैं ये शामिल हैं आठवीं अनुसूची में, तो एक इनमें नहीं है, ये कौन से वाली है? जो ऑप्शन डी में दी गई है, जो तुलु है यही इसमें नहीं है। इसके बाद है केंद्रीय हिंदी प्रशिक्षण संस्थान किस विभाग के तहत ये कार्यरत है? केंद्रीय हिंदी प्रशिक्षण संस्थान, संस्थान की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन रहेगा ये वाला, तो ये आ जाता है राजभाषा विभाग के अंतर्गत। इस, इसके बाद क्वेश्चन रहेगा संसदीय राजभाषा समिति की जो अध्यक्षता है ये कौन करते हैं? संसदीय राजभाषा समिति की अध्यक्षता, और जो ऑप्शन डी में दिए गए हैं अर्थात भारत के जो गृह मंत्री जो होते हैं, तो ये करते हैं संसदीय राजभाषा समिति की अध्यक्षता। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है विश्व हिंदी दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है? और ये मनाया जाता है दस जनवरी को, विश्व हिंदी दिवस। और राष्ट्रीय हिंदी दिवस तो ये मनाया जाता है चौदह चौदह सितंबर को। विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी और राष्ट्रीय हिंदी दिवस चौदह सितंबर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ जाता है गोवा की जो मुख्य राजभाषा है इनमें कौन से वाली है? तो गोवा की मुख्य राजभाषा और जो ऑप्शन डी में दी गई है अर्थात कौन सी है, ये कोंकणी है। इसके बाद जो क्वेश्चन आ जाता है निम्नलिखित में से किस भाषा को बारहवीं संविधान अधिनियम 2003 के तहत संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं किया गया? तो नहीं किया गया है कौन सा, जो ऑप्शन डी में है अर्थात जो तमिल है। इसके बाद क्वेश्चन है हमारा पांचवा हिंदी सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ था? New Delhi, Port of Spain, Port Louis या लंदन में? तो पांचवा विश्व हिंदी सम्मेलन और कहाँ पर हुआ था? तो यह हुआ था पोर्ट ऑफ स्पेन त्रिनिदाद में। इसके बाद हमारा क्वेश्चन आ जाता है छठा विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ था और कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था लंदन, ब्रिटेन में। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेख मिलता है कि हिंदी का विकास करना भारत का सरकार का दायित्व है? तो ये कौन से अनुच्छेद में लिखा हुआ है, लिखित है? और यहाँ पर है ऑप्शन डी हमारा अर्थात तीन सौ इक्यावन में। तो संविधान का जो भाग सत्रह अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस जो है इसमें हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया था और जो अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन है इसमें हिंदी के विकास का दायित्व भारत सरकार पर प्रभारित किया गया है। नेक्स्ट है, प्रथम राजभाषा आयोग के जो अध्यक्ष है इनमें से कौन थे? प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष, और इनका नाम है बीजी खेर, जो ऑप्शन यहाँ पर डी में दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, पहला विश्व हिंदी सम्मेलन किस वर्ष संपन्न हुआ था? तो प्रथम जो है अर्थात पहला विश्व हिंदी सम्मेलन, और यह हुआ था वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर में, चौदह जनवरी। पहला जो विश्व हिंदी सम्मेलन है दस जनवरी से लेकर चौदह जनवरी तक उन्नीस सौ पचहत्तर में, और नागपुर जो वहाँ पर हुआ था। इसके बाद आ जाता है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय की कार्रवाइयों में प्रयुक्त भाषा के संबंध में उल्लेख है। अब यहाँ पर देखें तो ऑप्शन आएगा हमारा डी वाला, तो कौन सा है ये तीन सौ अड़तालीस है। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है, वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग भारत सरकार के किस मंत्रालय के तहत है? वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग, और यहाँ पर है ऑप्शन सी, तो किसके अंतर्गत है? शिक्षा मंत्रालय जो है इसके अंतर्गत है। और गठन कब हुआ था? तो इसका गठन हुआ था वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है, भारतीय संविधान की जो आठवीं अनुसूची है इसमें कितनी भाषाएं शामिल हैं? आठवीं अनुसूची की बात करें तो ऑप्शन आएगा बी वाला था, जो बाईस भाषाएं जो है इसमें आ जाती हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन आ जाता है, संसदीय जो राजभाषा है, संसदीय राजभाषा की सिफारिशों पर आदेश कौन देते हैं? भारत के उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री। संसदीय राजभाषा समिति की सिफारिश पर आदेश जो देते हैं तो भारत के राष्ट्रपति जो वर्तमान में द्रौपदी मुर्मू है। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है, चौथा जो विश्व हिंदी सम्मेलन जो है ये संपन्न हुआ था, तो कब संपन्न हुआ था ये? और यह हुआ था वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे, चौथा विश्व हिंदी सम्मेलन। और कहाँ पर हुआ था? तो ये मॉरिशस की जो राजधानी है पोर्ट लुई, वहां पर हुआ था ये। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है, केंद्र सरकारी कर्मचारियों के हिंदी प्रशिक्षण हेतु संचालित होने वाले पाठ्यक्रमों में इनमें से एक शामिल नहीं है, तो ये कौन सा है? प्रबोध, पारंगत, प्रवीण या निष्णात। केंद्र सरकारी कर्मचारियों के हिंदी प्रशिक्षण हेतु संचालित होने वाले पाठ्यक्रमों में नहीं है कौन सा, जो ऑप्शन डी में दिया गया है, अर्थात जो निष्णात है। इसके बाद हमारा क्वेश्चन है, विश्व हिंदी सचिवालय का मुख्यालय कहाँ पर है? विश्व हिंदी सचिवालय का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये मॉरिशस में है।
और 11 फरवरी 2008 से कार्यरत है। इसके बाद है दूसरा विश्व हिंदी सम्मेलन, ये कहाँ हुआ था? दूसरा विश्व हिंदी सम्मेलन तो ये हुआ था पोर्ट ऑफ स्पेन में। नेक्स्ट आ जाता है दूसरा विश्व हिंदी सम्मेलन किस वर्ष संपन्न हुआ था? संपन्न जो हुआ था तो ये वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में। नेक्स्ट है भारत सरकार के गृह मंत्रालय के तहत कौन सा विभाग है? भारत सरकार का जो गृह मंत्रालय है इसके अंतर्गत, इसके अंतर्गत जो विभाग आता है तो इसका नाम है राजभाषा विभाग। नेक्स्ट आ जाता है राष्ट्रीय अनुवाद मिशन, ये कहाँ पर है? नई दिल्ली, कोलकाता, वाराणसी या फिर मैसूर में। राष्ट्रीय अनुवाद मिशन और ये है मैसूर में, तो ऑप्शन हो जाएगा डी वाला। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है हमारा, भारत के जो प्रधानमंत्री हैं किस समिति की अध्यक्षता करते हैं? भारत के प्रधानमंत्री संसदीय राजभाषा समिति के, नगर राजभाषा कार्यान्वयन समिति के, केंद्रीय हिंदी या विश्व हिंदी समिति के। तो भारत के प्रधानमंत्री किस समिति की अध्यक्षता करते हैं? समिति की बात करें तो ऑप्शन आएगा सी वाला, तो यह केंद्रीय हिंदी समिति की। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है केंद्रीय हिंदी निदेशालय जो है इसका मुख्यालय कहाँ पर है? हैदराबाद में है, नई दिल्ली, आगरा या फिर गुवाहाटी में। केंद्रीय हिंदी निदेशालय का मुख्यालय। और यहाँ पर देखें तो ऑप्शन रहेगा हमारा बी वाला, नई दिल्ली में है। और दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लग रहे हों तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके बाद जो हमारा क्वेश्चन आ जाता है राजभाषा। राजभाषा जो प्रगामी प्रयोग की समीक्षार्थ गठित संसदीय राजभाषा समिति की अध्यक्षता इनमें से कौन करते हैं? भारत के गृह मंत्री, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या फिर प्रधानमंत्री। तो राजभाषा प्रगामी प्रयोग के समीक्षार्थ गठित संसदीय राजभाषा समिति की अध्यक्षता और कौन करते हैं? तो ये भारत के गृह मंत्री। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है केंद्र सरकारी कर्मचारियों के हिंदी प्रशिक्षण हेतु गठित केंद्रीय हिंदी प्रशिक्षण संस्थान किस विभाग के तहत कार्यरत है? तो केंद्र सरकारी कर्मचारियों की हिंदी प्रशिक्षण हेतु गठित केंद्रीय हिंदी प्रशिक्षण संस्थान, और यहाँ पर है हमारा ऑप्शन बी, तो यह है राजभाषा विभाग के अंतर्गत। इसके बाद क्वेश्चन है हमारा भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद है जिसमें उल्लेख मिलता है कि संविधान के लागू होने के पंद्रह वर्ष तक अंग्रेजी का प्रयोग जारी रहेगा। और इसमें देखें तो ऑप्शन है हमारा सी, तो ये है तीन सौ तैतालीस।
नेक्स्ट आ जाता है भारत में हिंदी किस वर्ग के अंतर्गत शामिल है? राजभाषा, राष्ट्रभाषा, काव्य या तकनीकी भाषा के अंतर्गत। तो हिंदी किस वर्ग के अंतर्गत है? और यहाँ पर है ऑप्शन ए, तो ये आ जाती है राजभाषा के अंतर्गत। इसके बाद क्वेश्चन है ग्यारहवा, जो विश्व हिंदी सम्मेलन है ये कब हुआ था? और ये हुआ था 20 अगस्त, अठारह से 20 अगस्त के मध्य में, और ये हुआ था 2018 में मॉरिशस में। नेक्स्ट है गारो किस राज्य में बोली जाती है? मणिपुर में, त्रिपुरा, सिक्किम या फिर मेघालय में? गारो। और जो ऑप्शन डी में दिया गया है अर्थात कहाँ पर? मेघालय में। मणिपुर में मणिपुरी बोली जाती है, त्रिपुरा में बंगाली और हिंदी बोली जाती है, सिक्किम में नेपाली और हिंदी बोली जाती है। इसके बाद है राजभाषा संबंधी प्रावधानों को लेकर भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में है राजभाषा संबंधी प्रावधानों का उल्लेख? और यहाँ पर है ऑप्शन सी, तो तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन में। नेक्स्ट आ जाता है हमारा क्वेश्चन, हड़ौती बोली ये कहाँ पर बोली जाती है? हड़ौती राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश में हड़ौती, और इसका जो संबंध है तो ये राजस्थान से है। नेक्स्ट आ जाता है हिंदी भारत की कौन सी राज आ, कौन सी भाषा है? हिंदी राजभाषा, ब्रज, राष्ट्रीय संपर्क भाषा हिंदी। और कौन सी भाषा है? तो ये संपर्क भाषा है जो ऑप्शन डी में दी गई है। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है मथुरा, आगरा, धौलपुर, ग्वालियर आदि क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी बोली बोली जाती है? तो बोली की बात करें तो ऑप्शन डी वाला रहेगा यहाँ पर, कौन सी? ब्रज भाषा बोली जाती है। इसके बाद क्वेश्चन है हमारा, रांगड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? केरल, हरियाणा, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश में रांगड़ी। और कहाँ पर बोली जाती है? तो ये हरियाणा जो है वहाँ पर बोली जाती है। इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है इनमें से कौन सी बोली मध्य पर, मध्य प्रदेश की प्रमुख बोलियों में नहीं आती है? तो मध्य प्रदेश की प्रमुख बोलियों में क्या है? नहीं है। नहीं है कौन सी? बांगरू, जो ऑप्शन बी में दी गई है। बांगरू जाए बांगर मतलब हरियाणा जो है वहां पर बोली जाती है। इसके बाद है रोमन लिपि का प्रयोग किस भाषा के लिए नहीं होता है? नहीं होता है तो नहीं होता है कौन सी? जो ऑप्शन ए में दी गई है कुल्लू जो है इसके लिए। नेक्स्ट आ जाता है कन्नौजी बोली इनमें से कौन से जिले में बोली जाती है? कन्नौजी बोली है। कन्नौजी जो बोली जाती है तो ये फर्रुखाबाद जो है वहां पर बोली जाती है। इसके बाद है भाषा के क्षेत्रीय रूप को क्या कहा जाता है? राज्य, राष्ट्र, बोली या साहित्य। भाषा के क्षेत्रीय रूप को क्या कहा जाएगा? तो इसे कहा जाएगा बोली। इसके बाद है बांगरू भाषा ज़्यादातर कौन से राज्य में बोली जाती है और कहाँ पर बोली जाती है? तो ये हरियाणा में।
इसके बाद हिंदी का मानक रूप किस भाषा से विकसित हुआ है? और यह हुआ है मालवी से। नेक्स्ट आ जाता है जनगणना 2001 के हिसाब से भारत में निम्नलिखित भाषाओं में से सबसे अधिक कौन सी भाषा बोली जाती है? तो कौन सी है 2001 के अनुसार? तो ये गुजराती है। इसके बाद है ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ था? तो ये हुआ था पोर्ट लुइस मॉरिशस में। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन आ जाता है, बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ और किस वर्ष संपन्न हुआ था? तो ये हुआ था नाडी फिजी और अब जो 2023 में, तो ये हुआ था पंद्रह से पंद्रह से लेकर और सत्रह फरवरी और 2023 फिजी के देनारो द्वीप कन्वेंशन सेंटर में ये आयोजित किया गया था। तो बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इस प्रकार से जो हमारी आज की क्लास और महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। नेक्स्ट वीडियो इसमें आपके लिए नए जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन हम लेकर आएंगे और हमारे साथ अंत बनाने के लिए धन्यवाद।